प्यारे बच्चों, जय हिंद। आज का हमारा टॉपिक है Shifting और रोटेशन ऑफ PPC, उत्पादन संभावना वक्र का खिसकाव या घुमाव। तो इसमें आज हम समझेंगे कि कैसे खिसकाव या घुमाव इसमें रोटेशन और Shifting होती है। इसमें पहला हम संसाधनों में परिवर्तन समझेंगे, इसके कारण होता है, और दूसरा हम समझेंगे आज तकनीक में परिवर्तन के कारण, चेंज इन टेक्नोलॉजी के कारण। तो इसको आज हम डायग्राम की मदद से कैसे इसको रोटेट और Shifting होती है इसको हम समझेंगे। Shifting and rotation of PPC, कल हमने समझी थी इसकी परिभाषा कि उत्पादन संभावना वक्र होता क्या है। PPC showings alternative production possibility of two sets of goods with the given resources and technology of productions. अर्थात उत्पादन संभावना वक्र दो वस्तुओं के ऐसे संयोग हमें बताता है जो दी हुई तकनीक और दिए हुए साधनों पर एक अर्थव्यवस्था के लिए संभव होता है। ये हमने कल समझा था कि हमारे पास जो इसकी हमने दो मुख्य महत्वपूर्ण मान्यता समझी थी वो थी कि गिवन रिसोर्सेज, साधन हमारे पास दिए हुए हैं उसमें वृद्धि कमी नहीं होती, और दूसरा हमने समझा था तकनीक दी हुई है कि उसमें परिवर्तन नहीं होता, अर्थात वृद्धि नहीं होती है। तो उस पर ये उत्पादन संभावना वक्र हमने कल समझा था, लेकिन वो एक थ्योरेटिकल पार्ट था। वास्तविक रूप से उत्पादन संभावना वक्र PPC में Shifting और रोटेशन होती है, इसमें खिसकाव या घुमाव होता है। तो वो कैसे होता है? वो इन दो कारणों से होता है। पहला है चेंज इन रिसोर्सेज, संसाधनों में परिवर्तन। दूसरा होता है चेंज इन टेक्नोलॉजी, तकनीक में परिवर्तन। तो पहला भाग हम समझेंगे कि संसाधनों में परिवर्तन जो दोनों तरफ हो सकता है, इंक्रीज इन रिसोर्सेज भी हो सकता है, संसाधनों में वृद्धि होगी, या दूसरा संसाधनों में कमी भी हो सकती है, डिक्रीज इन रिसोर्सेज, संसाधन हमारे घट भी सकते हैं। तो दोनों ही स्थितियों में PPC चेंज होगा। या फिर दूसरा मुख्य कारण इसका हो सकता है टेक्नोलॉजी या तकनीक में परिवर्तन। तो तकनीक में परिवर्तन जैसे हम समझते ही हैं बेहतरी के लिए होता है, अच्छे के लिए ही होता है। तो इसका एक ही पक्ष हम पढ़ेंगे, इंक्रीज इन टेक्नोलॉजी। तो वो इसके तीन मुख्य भाग हो सकते हैं। पहला भाग क्या हो सकता है कि एक्स वस्तु की तकनीक में वृद्धि हो। हमने क्योंकि PPC में हम दो ही वस्तु पढ़ सकते हैं, एक्स और वाई। तो या तो एक्स की टेक्नोलॉजी बड़ी होगी, बेहतर हुई होगी उस वजह से। दूसरा हो सकता है increase in technology of Y, Y वस्तु की तकनीक में वृद्धि हुई होगी, या फिर दोनों increase in X and Y की टेक्नोलॉजी में वृद्धि से भी ये इसमें Shifting हो सकती है, PPC में किसका होगा। तो इसको कैसे सबसे पहले हम समझते हैं इंक्रीज इन रिसोर्सेज की वजह से कैसे ये होता है, इसको समझते हैं। सबसे पहले संसाधनों में जैसे हम पढ़ रहे हैं दो ही तरह का परिवर्तन हो सकता है, या तो वृद्धि इंक्रीज इन रिसोर्सेज, या फिर दूसरा डिक्रीज इन रिसोर्सेज, संसाधनों में कमी के कारण। तो पहले हम समझते हैं संसाधनों में वृद्धि के कारण। तो एक्स एक्सिस पर जैसे हमने कल लिया ही था, एक्स एक्स वस्तु हम लेते हैं, जैसे कपड़ा ले लिया हमने क्लोथ, और वाई एक्सिस पर जैसे हमने कल वीट लिया था तो गेहूं की मात्रा हम दो ही वस्तु ले रहे हैं। तो हमारे पास जो गिवन रिसोर्सेज थे एक्स के, हम मान लेते हैं ये हमारा गिवन PPC था ए ए गिवन रिसोर्सेज पे, दिए हुए साधनों पे ए ए हमारा ये क्या था PPC. अब क्या हो रहा है, इंक्रीज इन रिसोर्सेज, संसाधनों में वृद्धि हो रही है। तो संसाधनों में वृद्धि के कारण हम इसकी अतिरिक्त मात्रा का उत्पादन कर पाएंगे। तो ये हमारा PPC जो है वो बाहर की तरफ शिफ्ट होता है ए डैश ए डैश। तो ये किस वजह से संभव हुआ, संसाधनों में वृद्धि के कारण, इंक्रीज इन रिसोर्सेज के कारण। तो ये हमारा न्यू PPC होगा towards outside of previous given resources. अब इसका दूसरा भाग क्या है कि डिक्रीज इन रिसोर्सेज, संसाधन घट भी सकते हैं। यदि संसाधन घट जाते हैं तो हमारा एक्स एक्सिस पे जो हमने कपड़ा लिया है, वाई एक्सिस पर हमने गेहूं लिया है, उसकी ये हमारे पास गिवन PPC था ए ए, ये क्या है गिवन PPC, दिया हुआ उत्पादन संभावना वक्र है। अब संसाधन घट गए तो हमें नया जो उत्पादन संभावना वक्र मिलेगा वो अंदर की तरफ शिफ्ट होगा ए डैश ए डैश। तो ये towards inside shifting of PPC. क्यों, अब हम संसाधन घट गए हैं तो ये हमारा अंदर की ओर इसका आना स्वाभाविक है। तो ये गिवन PPC से अंदर की ओर आना संसाधनों में कमी के कारण। अब दूसरा इसका जो भाग हम समझेंगे आज वो है उत्पादन में टेक्नोलॉजी जो है वो भी चेंज होती है, वो होती है इम्प्रूवमेंट के लिए ही। कभी भी तकनीक की में कमी जो है वो अप्लाई नहीं होती है, बेहतरी होगी। तो इसके तीन स्थितियां इसकी भी हो सकती है। यदि increase in technology of X, X वस्तु की तकनीक में वृद्धि होती है, पहली स्थिति ये होगी। दूसरा increase in technology of Y, Y वस्तु की तकनीक में वृद्धि हो सकती है, या फिर दोनों एक्स एंड वाई दोनों की तकनीक में अगर टेक्नोलॉजी में टेक्निक में वृद्धि होती है तो क्या स्थिति होगी। सबसे पहली स्थिति एक्स की अगर टेक्नोलॉजी बढ़ती है तो ये हमारे पास गिवन टेक्नोलॉजी है, ए ए हमारा PPC होगा प्रीवियस वाला। हमने एक्स एक्सिस पर लिया है कपड़ा और वाई एक्सिस पर हम ले रहे हैं वीट। तो इस गिवन टेक्नोलॉजी पे अभी हमारे पास ए ए PPC है। अब क्या हो रहा कि एक्स की टेक्नोलॉजी में सुधार होता है तो एक्स जो हमारा है वो बाहर की तरफ शिफ्ट करेगा A A dash, A to A dash. अब हमारा नया PPC कौन सा होगा, उत्पादन संभावना वक्र ए ए डैश, पहले क्या था ए ए। तो ये जो बाहर की तरफ इसका आना due to increase in technology of कमोडिटी एक्स, एक्स की तकनीक में वृद्धि के कारण। अब दूसरी स्थिति हो सकती है कि वाई की टेक्नोलॉजी में वृद्धि हुई हो, तो ये हमारे पास गिवन PPC है ए ए ए ए, ये हमारा PPC है पहले गिवन वाला जो हमारे पास पहले से स्थिति है। अब क्या हो रहा है, वाई वस्तु अर्थात जो वीट है उसकी टेक्नोलॉजी बीज बेहतर हुआ, कुछ और कारण रहा उस वजह से, तो ये जो अब ए से ए डैश की तरफ इसका जाना जो है वो हमारा नया PPC होगा, ए टू ए डैश इसका निकलना। तो इस वजह से ये नए साधन जुड़ने से हमारा नया PPC जो है वो ए डैश ए हो जाएगा, प्रीवियस हमारा ए ए था। उसके बाद ये तीसरी स्थिति भी इसमें बन सकती है, ए और वाई जो है, एक्स और वाई दोनों की ही तकनीक में वृद्धि होती है। जैसे हमारे पास ये पहले गिवन टेक्नोलॉजी जो है थी दोनों की, एक्स और वाई की, उस पर हम ए ए हमारा PPC था, एक्स एक्सिस पर हमने कपड़ा लिया था और वाई एक्सिस पर हमने गेहूं लिया था, तो ये हमारी गिवन PPC थी ए ए। अब क्या हो रहा है, एक्स और वाई दोनों ही वस्तु की टेक्नोलॉजी में सुधार हुआ है, बेहतरी आई है, कार्यकुशलता बढ़ी है, तो इस वजह से अब हमारा जो नया PPC है वो बाहर की तरफ शिफ्ट होगा, A A dash A A dash. तो ये हमारा न्यू PPC होगा, क्योंकि एक्स और वाई जो दोनों वस्तु थी गेहूं और कपड़ा, उसकी टेक्नोलॉजी में इम्प्रूवमेंट आई है, तो हमें बाहर की तरफ इसका जाना स्वाभाविक है। तो ये Shifting यहाँ पर हो रही है उत्पादन संभावना वक्र में। तो ये था आज के लिए, हमने पढ़ा तकनीक में परिवर्तन के कारण कैसे मांग वक्र में Shifting होती है, और पहला हमने पढ़ा रिसोर्सेज में वृद्धि या कमी के कारण मांग वक्र सॉरी PPC कैसे शिफ्ट और अंदर की ओर या बाहर की ओर परिवर्तित होता है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वन्देमातरम।